दिए वाइज है तो उसकी वज़े से ये थोड़ा लंबा लॉग बनने वाला है तो मेबी इसके दो पार्स आए तो दोनों के दोने एपिसोड दोनों के दोनों पार्स आप लोग चरूर देखिए और आपी अपने घर में ये सारी चीज़े ट्राइब के देखिए कर दोनों के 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 दोनो कर दो कर दो कर दो कर दो developments कर दो दो। कर दो चैट कर दो कर दो कर दो दो कर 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 दो तो यह अगर आप घर के दिए बना रहे हैं तो आप लोग यहां पर आप अगर पेंट का यूज करें एशियन पेंट या कोई भी पेंट जो रहता है जो बहुत लंबे समय तक टिकता है इसे कोई पेंट का यूज करें मुझे बस आप लोगों को एक आइडिया देना था करके मैंने एक्रिलिक कलर का यहां पर यूज किया है लेकिन आप लोग अगर बनाए तो पेंट का यूज करें तो फिर आप उसे वाश भी कर सकते हो यह ट्रे मैंने एक्चुली कुछ सीजे रखने के लिए बनाया था लेकिन यह इतना क्यूट और प्रिटी दिख रहा है कि हम लोगों के बिल्कुल भी इच्छानी होईगी मेरे बेटे को यह बहुत प वैसे ट्रे या कुछ भी आपके रहता है तो उसको आप लोग पेंट करके थोड़ा और अट्रेक्टिव बना सकते हैं तो उसे किचिन और सुंदर दिखेगा यहां पर कोई भी तरीके के कंटेनर्स आप लोग यूज कर सकते हैं और अट्रेक्टिव और पॉप अप देने क लिए तो colorful होने की वज़े से वह थोड़ा और अच्छा दिखता है तो actually मुझे colors बहुत पसंद है तो मैंने colors का ज्यादा इस्तमाल किया है यूज किया है अगर आप लोगों को पसंद नहीं तो आपको जो पसंद है उस color से आप लोग बना सकते हैं और यह एक मेरा DIY है जो आ तो मैंने यहाँ पर इस तरीके से यूज किया है इन्हें मैंने इस तरीके से यूज कर लिया है अगर मैं इन में प्लांट भी नहीं लगाती तो मैं spatulas या spoon, serving spoon, spatulas मैं उसमें रख सकती हूँ वैसे भी वह बहुत पैरा दिखेगा अगर हम लोग उसमें रखते हैं तो लेकि यहाँ पर मैंने अभी plants लगाया है बहुत प्यारा दिख रहा है और यह भी मेरा वही DIY है जो लास्ट वीडियो में आप लोगो ने देखे होंगे तो यहाँ पर मैंने spoons और pops वगरा रखे हैं तो अगर आप लोग यहाँ पर आप लोग जो हमारे पास में काच के glasses से रहते है तो आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हैं या तो फिर ऐसे जो mugs रहते हैं जो कभी crack हो जाते हैं हलके से या डामेज हो जाते हैं तो आप लोग इने भी ऐसी रखकर उसमें spoons, fox वगरा रख सकते हैं वो भी बहुत पहरा दिखते हैं और यहां पर मैंने एक school basket है उसका यूज़ किया है तो हम लोगों के यहां पर बच्चे रहते हैं तो आप लोगों को पताई होगा बच्चों के घर में बास्केट से रहती ही हैं तो अभी तो फिलाल school online चालो है से ही रखा हुआ है तो मैंने इस ऐसे यूज़ मिलाया है तो सारी चीज़े एक जगा पर है और वेल ओर्गनाइज दिखे तो यहां पर सारी चीज़े आ गई है हम लोगों कुछ अपाती बनानी है तो यहां पर चकला बेलन तवा चॉपिंग बोर्ड है सारी चीज़े यहां पर एक जगा पर मिल जाएगी तो उसके जगा पर मैंने बास्किट का यूज़ करके उसका एक जूगाड बताया है तो आप लोग के पास में चकला बेलन तवा रखने का जो स्टैंड रहता है अगर वो नहीं लेना है तो आप लोग ऐसे रख सकते हो बास्किट का यूज़ करके तो आप लोग इस नहीं लेना चाहता है तो आप इसकी जगह पर वास्केट का यूज़ करें बहुत अच्छा वहाँ पर रहेगा सारी चीज़े एक जगह पर रहेगी और वेल और अर्गनाइज दिखेगा अब यहाँ पर मैंने यह बॉटल यूज़ किया है यह नॉर्मली बॉटर बॉटल है जो बच्चों स्कूल में लेके जाते हैं वही वाली बॉटल से हैं तो मैं यहाँ पर आज ओईल डिस्पेंसर ही नहीं यूज़ कर रहे हूँ तो यह भी हम लोग एक जुगाड कर सकते हैं कि ओईल डिस्पेंसर की जगह हम लोग ऐसे कलरफूल बॉटल साती है हाइडली टेन रुपीज की बॉटल है आसानी से ओईल निकल जाता है और कुछ गंदा भी नहीं होता है तो सेब यह ओईल डिस्पेंसर का काम करती है से इसी तरह के से आप लोग इन वॉटर बॉटल को ओईल डिस्पेंसर की जगह पर यूज कर सकते हैं यह भी एक जुगाड है यहाँ पर मैंने नॉर्मल से जो मल्टी पॉप्स शेल्प है वो यूज किया है तो अगर आप लोगों के यह आगर आप तो रहता ही रहता है हर गर में कोई ना कोई तरीके का तो शल्प एक हमारे पास में रहता ही है तो आप लोग उसको अच्छी तरीके से रखे तो बहुत पैरा देशेगा यहाँ पर मैंने कैचप की जो बॉटल है एमटी बॉटल उसे थोड़ा कलर करके उस पर डिजाइन करके एक मनी प्लांट लगा दिया है तो उससे भी और अच्छा लोग आएगा काउंटर टॉप पर अगर आप लोगों के पास में थोड़ी सी भी जग्या बचती है कोई भी कॉर्णर बचता है तो आप वहाँ पर ऐसे एक डियाएवाय बनाकर बॉटल को नॉर्माइसा कलर देकर भी आप लोग उसमें मनी प्लांट लगा देंगे तो भी प्यारा दिख जरूप लगा देकरेशन है यह चोटी फीज की बॉटल कॉल रिंग की बॉटल जो आती है उसे भी मैंने कलर करके ऐसे मनी प्लांट लगा दिए मनी प्लांट नॉर्माल प्लांट मुझे प्लांट बहुत पसंद देता आप लोगों को हर जगा मेरे गर में प्लांट न जड अगर आप लोग कहीं पर भी रख देते तो बहुत प्यारा दिखेगा आप लोगो ने देखा जो मैंने हमारे जो सारी चीजे हमारे घर में अवेलेबर रहती है उसी का मैंने सारा जुगाड करके इसे आप लोग अपने कांटर टॉप को अच्छी तरीके से सुंदर और अर्गनाइज सकते हो यह बताया है जो आप लोगो को बिल्कुल भी उसका आप लोगों को जैसे अपने किचिन को रखना आप रख सकते हो यह खाली आप लोगों को आइडिया एक आइडिया आना चाहिए उसके लिए यह ब्लोग मैं आप लोगों के साथ में शैर कर रहे हूं हम लोगों की जीरो बजट में भी अपने किचिन को अपने कांटर बहुत अच्छी तरीके से रब सकते हैं बेना किसी खर्च लेके तो ये सारी चीजें यहां पर मैंने पीछे एक DIY बनाया है इसी तरीके से आप लोग कुछ DIY बनाकर भी जो सारी चीजे आप लोग देख पा रहे ह। मैंने सारी जो हमारी सारी काम की चीजे है वो आ चुकी है इतनी सी जगा में सारी काम की चीजे जो मुझे ज़रूरी रहती है जब मैं खाना बनाती हो या चाय बनाती हो तो सारी चीजे मुझे इतनी सी जगा मैंने सेक्ट करके रख दिया है और बहुत प्रोपर तरीके से यहां पर चाय के खीड़े आचुकी हैं, कप्स, मॉक्स आचुके हैं, यहां पर स्पून्स, पॉप्स आचुके हैं, यहां पर हम लोगों के चाय, पत्ती, शकर, कॉफी आचुका हैं, यहां पर रखा है, मैंने मसाला दानी, चपाती बनाने के लिए, सारी चीजे हैं, यहां पर ओईल है, इसी कॉर्णर में सारी चीजे मेरी आचुकी है, वो भी एक्दम प्रॉपर, नेक, क्लीन तरीके से, इतनी कम जगा में मैंने रखी हैं, और जो मुझे जरूरी है, वो सारी यहां पर आविलेबल हैं, आज का व्लॉग जो मैंने अप लोगों के साथ में शेयर किया, आज का व्लॉग आपको पसंदाए, आशा करते हूँ कि यह लोग आपके लिए हलफुल सावित हो, आपको कुछ आइडियास मिले, अगर आप लोगों को हलफुल सावित होता है, य फिर मिलेंगे एक अच्छे से व्लोग के साथ में तब तक के लिए अपना और अपने फैमिली का धान रखिये खुश रहिए, हसते रहिए, मुश्कुराते रहिए और देखते रहिए मेरा चैनल फिर मिलेंगे, बावाई फ्रैंज, बावाई, बावाई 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 झाल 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 झाल